Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ मखाने की बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रेसिपी शेयर करूंगी।
मखाने खाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं। वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मखाना कब, कैसे और कितना खाना चाहिए।
इसके सामने बड़ी बड़ी दवाइयाँ भी फेल हैं। ये मखाने आपको किसी भी प्रोविज़न स्टोर पर बड़ी ही आसानी से मिल जाएंगे। एक कटोरी मखाने का सेवन हमें रोज़ ही करना चाहिए, चाहे तो हम इसकी खीर बनाकर खाएं या सब्ज़ी बनाकर खाएं या दूध में उबाल कर खाएं। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं उन्हें भी मखाने का सेवन करना चाहिए, क्योंकि मखाना खाने से पेट भरा भरा रहता है और लंबे टाइम तक भूख नहीं लगती। मखाने में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक और कॉपर होता है। कैल्शियम होने की वजह से ये हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है। चाहे जोड़ों का दर्द हो, चाहे कमर का हो या घुटनों का दर्द हो, हर दर्द से हमें राहत दिलाता है मखाना। और दूसरी खासियत ये है कि जिन लोगों को बहुत कम उम्र में झुर्रियाँ पड़ जाती हैं तो वो झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी, आपके चेहरे पर रिंकल्स, झुर्रियाँ नहीं आएंगी, चेहरा आपका चमकदार बना रहेगा। अगर मखाने का सेवन दूध के साथ किया जाए तो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। मखाना खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जो डायबिटीज़ पेशेंट हैं, जिनका शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ हो, अगर वो मखाने का सेवन करेंगे तो डायबिटीज़ ठीक हो जाती है। मखाने का सेवन करने से थकान, सुस्ती में भी आराम मिलता है और मखाना खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है। मखाना खाने से नींद बहुत अच्छी गहरी आती है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। मखाना अगर हम खाते हैं तो जिस्म के किसी भी हिस्से में सूजन अगर है तो सूजन ठीक हो जाती है। बालों के झड़ने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है, बालों को सफ़ेद होने से रोकता है। अगर आप इसका रोज़ सेवन करेंगे तो आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और आपकी खूबसूरती में चार चांद लग जाएंगे। इसे प्रेगनेंसी लेडी भी ले सकती हैं। तो इसे खाना कैसे है और कितना खाना है रोज़, चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, मखानों को ड्राई रोस्ट कर लेना है। जो इनमें नमी है वो हट जाएगी, अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाएंगे। तो मखाने बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी हो चुके हैं। देखिए इस तरह से तोड़ने पर ये पता चल जाएगा। इस तरह से अगर ये एकदम से टूट जाते हैं तो अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं। तो बस गैस को कर देंगे हम ऑफ। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास दूध ले लिया है। देखिए मलाई वाला मैंने दूध लिया है। अगर आपको वेट कम करना है तो आप मलाई वाला दूध ना लें।
तो गैस ऑन करने के बाद मैंने रख दिया है दूध को गर्म करने के लिए। इसमें हम डाल देंगे मखाने। तो एक गिलास दूध में मैं डालूंगी एक कटोरी मखाने। और अब दूध को मीठा करने के लिए हम यूज़ करेंगे मिश्री का। मिश्री के इस्तेमाल से भी हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। अगर हाथों पैरों में जलन होती है तो हाथों पैरों की जलन ख़त्म हो जाती है। मिश्री गले के दर्द से राहत दिलाती है।
अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप मिश्री को ऐड कर सकते हैं। जैसे ही दूध में उबाल आ जाए, मखाने सॉफ्ट पड़ जाएं, गैस को कर देंगे ऑफ। अब चलिए दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ। अब यहाँ पर लिया है मैंने चिली कटर, इसमें मैं मखानों को बारीक कर लूँगी। चाहे तो आप मिक्सर ग्राइंडर में भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जितने भी चाहें मखानों का पाउडर बनाकर रख सकते हैं। इस तरह से पीस कर रखने पर दो से तीन महीने तक भी ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और इस पाउडर को गर्म दूध में डालकर आप जब भी चाहें डालकर पी सकते हैं। किसी भी एयर टाइट डब्बे में आप इसको भर कर रख दें। और इसी पाउडर से आप खीर भी बना करके खा सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिया है मैंने एक गिलास दूध और तो एक गिलास दूध में यहाँ पर हम डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच पाउडर के और टेस्ट के अकॉर्डिंग अपने मीठा कर लेंगे। और अच्छे से उबाल आने के बाद जब खीर सी बन जाए तो बस गैस को ऑफ करेंगे। पाउडर डलते ही बहुत ही जल्दी से दूध गाढ़ा हो जाता है और ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा होता है, तो बस गैस को ऑफ करेंगे। इस तरह से खीर बनाकर आप बच्चों को बड़ी ही आसानी से खिला सकते हैं। बच्चों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं मखाने। तो आपको रात को सोने से पहले इस तरह से मखानों का सेवन करना है। जो भी तरीका आपको अच्छा लगा हो इसी तरह से आप खा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।